तो आज की वीडियो से मैं step by step आपको बताने वाला हूँ कि आपने कैसे practically strategy बनानी है और क्या local commerce की e-commerce की strategy होती है आपको मैं strategy practically बताऊँ का step by step आज की वीडियो हम local e-commerce strategy की बारे में डिसकस करने वाले हैं अब मैं आपको एक बात बताते चलो आप जब भी अपने store के लिए ad चलाओगे अपने store के लिए sales के ad चलाओगे आपने कभी भी हमेशा जब भी शुरुबात कर रहे हो ना आपने कभी भी किसी और campaign से मतब likes के engagement की उसके इलावा sales के लावा कोई भी campaign इस्तमाल नहीं करनी आपने हमेशा अपनी campaign Shopify store के लिए जब आप product sale कर रहे हो आपने conversion, sales, purchase इनके इलावा कोई भी campaign इस्तमाल नहीं करनी मैं repeat करता हूँ बहुत से लोग क्या करते हैं बहुत से लोग अपना budget उनका limited budget होता है उनका बहुत कम budget होता है वो life की campaign चला जाते हैं जब आप ads चलाना शुरू करो new ad account पे, new काम पे आपने क्या कर रहा है आपने conversion sales purchase बस यही ad चलाना है Shopify पर क्योंकि भाई आपका main मकसदी sales लाना है आपका main मकसदी purchase लाना है तो why are you wasting time to run other objective ads आप क्यों time waste कर रहे हो दूसरे objectives रहे आपने direct purchase की चलानी है अब हम discuss करेंगे step by step basically मैंने इस campaign को faces की form में तोड़ा है मैं face 0 से start करूँगा और आगे तक लेकर जाओगा faces को तो different faces में तोड़ा है तो आईए मैं आपको practical ही दिखाता हूँ ads manager पे आपने जब अपना store connect कर दिया सब चीजें जो मैंने step by step पीछे बताई है आपने वो सब चीजें कर ली अब आपने ads कैसे बनाना है कैसे आपने strategy बनानी है वो मैं आपको बताने वाला हूँ practical ही दिखाँ हूँ कि आपने ads कैसे बनाना है तो चलिए आप create पर click करते हैं उसके बाद मैंना को किया गा हम हमेशा sales का ad चलाना है आपने तो sales पर मैं click करना हूँ continue मैं click कर लेता हूँ आपका नए ad account भी उटा नए business भी हो आपका मंसब भी sales लाना है purchase लाना है तो आपने sales का ad चला रहा है तो आप campaign का नाम campaign का नाम आपने कैसे से रेक्टरना है यह मैं आपको बताने वाला हूँ सबसे मेले हमारा phase zero है और मैं कौन से campaign चलाऊँगा ABO या CEO start year में ABO चलाऊँगा तो मैंने यहां लिखना है ABO उसके बाद मैंने क्या करना है वीरा product का नाम क्या है product का नाम क्या है वो आपने campaign रखना है क्योंकि आगे जाकर क्या होता है आगे जाकर जाकर जाएना product change करते रहते हैं तो हमें product का नाम याद होगा product की नाम से हम campaign रखेंगा हो तो हमें confusion नहीं होगी जैसे मैं product लेलता हूँ moon lamp इस face का मकसद क्या है वो आपने लिख रहा है purchase लाना है तो वो आपने लिख लिए अब ये basically campaign किस के लिए है इस campaign को हमारा purpose क्या है हमारा purpose है pixel warm up करना इसका मकसद हमारा pixel warm up था तो हमने pixel warm up निखिया बस आपने campaign में यही चीज़े करनी है step by step इसके बाद आपने यहां कुछ भी नहीं करना next पर click करना है अब आता है add side अब add side में आपने क्या रखना है जो audience आप यहां select करोगे आपने वो रखना है अब जैसे pixel warm up पे हम हमेशा broad audience रखते हैं तो चल्ली से आप pixel warm up पे broad audience लिख लिख लेते हैं detail जितना आप detail नाम दिखोगे उतना ही आपका फाइदा है pixel warm up broad audience आपने क्या करना है पिक्सल warm up पना लिया अब उसके बाद क्या करना है आपने website पर आना है website पर click करना है आपकी कोई भी pixel आपने यहां से connect किया हूँ वो आपने pixel यहां रख लेना है जो भी pixel यहां पिक्सल यहां connect हो वो automatically यहां आ जाएगा अगर बहुत सारे पिक्सल करेक्ट है इस ad account से तो आप select कर सकते हो उसके बाद आपने जा करना है आपने event करना है select और हमेशा हमेशा क्या रखना है purchase मेरे दोस्त बहुत से लोगों मैंने देखा है यहां पर वो purchase के लावा शुरू-शुरू में view, content, page view, ad to ka डखते हैं याद रखना दोस्त जिस event पर आप अपने ad account को और अपने pixel को train करोगे वही तरीके से result देगा आपने यहां पर purchase के लावा कुछ भी नहीं रखना अगर आप purchase नहीं रखोगे शुरू-शुरू में तो आपका pixel किसी और event पर train हो जाएगा और आपको उसी तरीके से result देगा और जब आगे जागर आप purchase रखोगे ना तो वो बहुत पैसा खर्च करना पड़ेगा उस pixel को purchase पर आने पर, purchase पर train होने में तो आपने start सही यहां पर purchase का event रखना है conversion रखनी है purchase इस error को आप छोड़ दें क्योंकि जब आपको बताएं कि error तब शो होता जब आप event prioritize नहीं करते यह error जब आप event prioritize कल नेंगे तो easily error यहां से हट जाएगा इस error को आप ignore कर सकते हैं अब आती है budget की बात budget आपने क्या रखना है इस campaign पर face 0 पर आपने रखना है 500 जो आपकी currency आप जिस लोकल पर चलाना चाहरे हो पाकिस्तान में हो इंडिया में हो आपने 500 रखना है 500 से आप शुरू कर सकते हो daily budget रखना है start date आप देख सकते हो एक गंटे बाद की schedule कर सकते हो दो गंटे बाद की लेकर start date और end date आपने नहीं देनी है ठीक है उसके बाद हमारे पास audience आता है audience के section पर हमने क्या करना है हमने अपनी location सेलेक्ट करनी है country सेलेक्ट करनी है क्या बोला मैंने अगर आप इंडिया में हो तो आप इंडिया सेलेक्ट करनी है और पागिस्तान में पागिसान सेलेक्ट करनी है बंगलादेश में बंगलादेश सेलेक्ट करनी है यहाँ पर आपने सिर्फ country सेलेक्ट करनी है उसके बाद आपने यहाँ पर age सेलेक्ट कर सकते हो exactly अपनी मर्सी से यहाँ पर age सेलेक्ट कर सक तो 18-54 बहुत अच्छी है जई है लेकिशम आप या देख सकते हो अपने प्रृड़क्त C. अब YOU बिल्कुल देख सकते हो उसके बाद़ आउने क्या करना है एक चीज़ आपने प्रृड़क्त C. यहायां पर ञेंडर C. आपकी प्रृड़क्त C. डो admission फृड़क से होती है जिसमें मैं product all पर click करता हूँ क्योंकि यह product mail भी खरी सकते हैं वोमें भी खरी सकती है इसलिए आपने यह specify करना है ठीक है और यहाँ पर आपने detail targeting में कोई targeting नहीं करनी कोई भी targeting नहीं करनी क्योंकि हमारी broad audience है हमने यह broad audience पर रखना है उसके बाद आपने यहाँ changes नहीं करनी placement पर आपने phase zero पर हमेशा automatic placement रखनी है ठीक है उसके बाद हमारे पर next आता है next आने के बाद आपने क्या करना है हमारे add level शुरू हो जाएगा add level पर आने के बाद यहाँ पर आपने जो चला रहे हो जैसे for example कोई post चला रहे हो तो post रखनो कोई video चला रहे हो कोई video का नाम रखनो यह आपके उपर है ठीक है उसके बाद आपने जो यहाँ पर page select करना है page select करने के बाद आपके बहुत सारे page होगे तो आपने वो page select करना है जिस पर आप ads चलाना चाहते हो और जो आपकी Shopify store से भी correct है याद रखना दोस्त वही page connect करना वही page लगाना जो आपके store से भी correct है उसके बाद अगर आपने इस टार्गर आप बनाया रहा है तो सही है वन्ना आप यह use select page से भी कर सकते हो ठीक है उसके बाद हमारे पास आता है आपने यह deselect कर देना है अब आपने create add create add means आपने कोई image या post डाल ली है single image में मैंने click किया हूँ उसके बाद मेरा क्या होगा उसके बाद मैंने क्या करना है यहाँ पर इसको delete करना है catalogs में कोई नी चला रहा है मैंसे कि सिंबल post पर चला रहा हूँ simple post पर और कोई वीडियो पर चलाना चाहरा हूँ यहां से मैं कोई भी post add करने के बाद कोई भी add कर सकना हुँ जो मेरे अच्छे creative बने मैं सिर्फ एक post add करना है या कोई add creative करना है तो यहां पर मैंने एक post ले ली उसके बाद मैंने क्या करना है मैंने यहां पर बदाया को यहां पर एक post या एक video आपने कोई भी ले ले ली है उसके बाद आपने यहां पर primary text, headlines और description लिखनी है इसके लिए मैं आपको recommend करूँआ कि आप अपने facebook ads library पर जाओ ads label पर जाने के बाद आपकी जो product है वो आप वहां पर search करो location का लो आपको धेरो example मिल जाएंगी कि कैसे यहां पर primary text लिखना है कैसे headlines लिखनी है कैसे description लिखनी है बहुत सारी example मिल जाएंगी आप वहां से idea लिसकते हो और देख सकते हैं कौन सी campaign अच्छी चल रही है कौन सी ads अच्छे चल रही है आप वहां से ad copy लिक कर अपने idea लेकर अपनी wording में बना सकते हो जितनी जाला आपकी ad copy अच्छी होगी headline अच्छी होगी description अच्छी होगी उतने जाला results generate कर पाऊगे यह आपने facebook ads library से जागल करना है ठीक है उसके बाद आता है हमारा call to action button call to action button हमेशा आपने shop now रखना है क्योंकि हम purchase चाते हैं हम sell करना चाते हैं कोई चीज तो हमेशा selling में आपने shop now बटन रखना है उसके बाद आपने क्या करना है आपने यहापर अपना website का landing page का URL डालना है जो product आप sell कर रहे हो उसका landing page का अब वो आपके उपर है कि आप उसको short भी कर सकते हो bitly की form में या आप उसको बड़ा भी रख सकते हो या आपके उपर है फिर आपने क्या करना है आपने नीचे आन और इस phase zero को आपने पांच दिन चला रहा है जैसे कि मैंने यह पूरा सही से लिखा हो भी है ताकि आगर आपको कुछ चीज़े मिस हो गई तो आप इस points में भी देख सकते हो तो आप देख सकते हो मेरा phase zero pixel mom up है ABO campaign चला रहा हूँ है और हमेशा purchase event sale होने चाहिए हमेशा आप specify एक ad set बना रहा है सब आपने एक ad set gender भी specify कर सकते हो age भी specify कर सकते हो as for your product broad audience पे हमेशा कोई भी interest नहीं लगता और audience पे आप broad audience कर सकते हो और आपने इस ad set को पांच दिन चलाना है means आप अगर per day five hundred जा रहा है आपका तो यहाँ पर आपका कितना गिया पांच दिन के इस ad set को एक ही ad set बनाना है प्लेसमें नहीं बनाया है automatic creatives और उसके बाद आपने creatives जो creatives लना आके वो वीडियो भी उसकते हैं पोस्ट भी उसकते हैं मैं ज़्यादा प्रिफेर करता हूँ Shopify पे वीडियो क्योंकि वीडियो से ज़्यादा अच्छी conversion आती है लेकर मैंने कभ प्रिफेर में हमारा मकसद sales लाना नहीं है हमारा मकसद pixel warm up करना है इस campaign में हो सकता है sales आने के लेकिन जाले चाहसे नहीं होते है sales आने के तो आपने ना घुबराना है ना डरना है आपने इस campaign को चला रहा है ठीक है उसके बाद last point किया था हमने बताया कि इस phase zero को आपने 5 दि चला रहा है पांच दिन के इस campaign को 25 रुपे खर्च होंगे और आमने 5 दिन बाद इस campaign को बंट कर देना है क्योंकि pixel warm up हुआ था और उसके बाद इस campaign में को हमारा sales का purpose नहीं है पांच दिन बाद आपने इस campaign को बंट कर देना है और उसके बाद analyze करने के बाद आपने phase one shift करना है एनलाइज कैसे करेंगे को मैं आपको नेक्स वीडियो में बता हुआ उसके बाद हम उसको फेजर्ट वीडियो में कैसे बनाना है कैसे पछल को पर भटा के लिए पहला कैंपेंग बनाना है। अगर आपको आज के वीडियो पसंद आई तो आप लाइक कर सकते हैं मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं मैं मिलता हूँ पर आपको नेक्स वीडियो में तब तक के लिए खुदा आफिस